Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे फ्रेश मटर की कचौड़ी, एकदम ट्रेडिशनल बंगाली वे में बनाएंगे। बंगाल की फेमस कड़ाईशुटीर कचौड़ी जो एकदम वेज रहेगी और बनाना बहुत ही इजी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। 500 ग्राम मैंने लिया है मैदा, हाफ टी स्पून सॉल्ट डालेंगे, 1 टीस्पून डालेंगे शुगर, 2 टेबलस्पून इसमें वेजिटेबल ऑयल डालेंगे, आप घी भी डाल सकती हो। इसमें अच्छे से हम मयाम लगाएंगे। मयाम अगर अच्छे से नहीं लगेगा तो कचौड़ी क्रिस्पी नहीं बनेगी, रबड़ की तरह बन जाएगी। ऐसे हाथों की मुट्ठी में आनी चाहिए। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और एक नॉर्मल सा डो हमें बना के रखना है, एकदम नॉर्मल, ज़्यादा सख्त या फिर ज़्यादा नरम नहीं। थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे, फिर से थोड़ा सा इसे मसलेंगे और इसे ढक के रखेंगे हम 15 से 20 मिनट के लिए। 300 ग्राम मैंने लिया है ग्रीन मटर। इसे 5 मिनट के लिए थोड़ा सा सॉल्ट डाल के मैंने बॉईल कर लिया था। अब इसे मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है एकदम smooth. 1 tablespoon fennel seed यानी सौंफ को 2 मिनट के लिए हमें ड्राई रोस्ट करना है विदाउट ऑयल और इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे और दरदरा सा इसे हमें कूट लेना होगा। अब पैन में डालेंगे 2 टेबलस्पून वेजिटेबल ऑयल, 1 टीस्पून डालेंगे हम हींग और डालेंगे 2 टेबलस्पून क्रश करी हुई ग्रीन चिली और जिंजर। अब इसे 1 मिनट के लिए भुनेंगे। अब इसमें डालेंगे हम हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम सॉल्ट और डालेंगे 1 टीस्पून शुगर और डालेंगे हल्दी हाफ टी स्पून और इसे अच्छे से भुनेंगे बस 5 मिनट के लिए। फिर इसमें हमने जो पेस्ट करके रखा था मटर का वो डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे बीच-बीच में हमें चलाना होगा, इसे ढकने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसे बस हमें सुखाना होगा। इसे सूखने में 10 से 15 मिनट लग सकता है। अब इसमें डालेंगे हमने जो फेनल सीड का जो पाउडर बना के रखा था दरदरा, उसे। अब गैस को हम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा कर लेते हैं। डो ने रेस्ट कर लिया है। अब यहाँ से थोड़ा सा हमने ऐसे लोई काट लिया है और इसे थोड़ा सा हाथों से हम इवन करेंगे और बोल का शेप डाल देंगे। मिडल में हमें थोड़ा सा थिक रखना होगा। अब थोड़ा सा पेस्ट लेंगे और इसे हम नींबू का शेप डाल देंगे। बहुत ज़्यादा या फिर बहुत कम नहीं लेना है, ज़्यादा लेंगे तो ये फट जाएगा और कम लेंगे तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो देखिए हमने बना लिया है। अब थोड़ा सा ऑयल डाल के इसे हल्के हाथों से हम बेल लेंगे। बहुत पतला नहीं बेलना है, थोड़ा सा मोटा सा ही होगा क्योंकि हम कचौड़ी बना रहे हैं। अब तेल को हम हल्का गरम करेंगे और इन्हें दोनों साइड से एकदम गोल्डन होने तक हमें फ्राई कर लेना होगा। ऐसे ऊपर से ऐसे तेल डालते हुए हम इसे फ्राई करेंगे।
तो देखिए फूली फूली कचौरी बनके बिल्कुल रेडी है। इसे मैंने सर्व किया है आलू मटर की सब्ज़ी के साथ। उसकी रेसिपी के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, ज़रूर चेक करना। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो फिर लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। Thank you for watching.